नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे YouTube channel plant lover Anita में। और देखिए कैसे काली काली सी घटाएँ हैं, बहुत बादल हो रहे हैं और तीन से चार दिन हो गए हैं लगातार बारिश को, जो है रुक रुक के बारिश हो रही है। और मौसम जो है काफ़ी अभी सुहावना लग रहा है, गर्मी काफ़ी कम हो गई है और प्लांट भी अच्छे ग्रो कर रहे हैं। लेकिन अगर और कुछ दिन बारिश रही तो प्लांट जो हैं वो कुछ एक प्लांट ख़राब होने लग जाते हैं ज़्यादा बारिश में, और ज़्यादा बारिश जो अच्छी नहीं होती है हमारे प्लांट्स के लिए। आज का जो मेरा वीडियो है फ्रेंड्स वो indoor plants के ऊपर ही है। चार पांच प्लांट मैंने पिछली वीडियो में शेयर करे हैं जो कि बिल्कुल लो मेंटेनेंस होते हैं और समय भी कम मांगते हैं। और सबसे पहला जो प्लांट है ये है फिलोडेंड्रॉन और फिलोडेंड्रॉन सेलम। ये मेरे पास एक ही प्लांट है और एक मैंने लेमन लाइम ऐड किया था जो कि ख़राब हो गया। फिलोडेंड्रॉन की सारी ही वैरायटी बहुत सुंदर और बहुत हार्डी होती हैं और इसको भी आप ज़रूर ऐड करें। देखिए कितनी बड़ी पत्ती है इसकी, काफ़ी सुंदर लगती है और तीन साल से ये मेरे गार्डन में ग्रो हो रहा है। महीने बाद कहीं कई महीनों के बाद जब इसकी पत्ती ख़राब होती है, येलो होती है, तो उसे कट करके हटा दें। दूसरे नंबर पे है ये अरेका पाम। तो अरेका पाम देख सकते हो, देखने में कितना सुंदर लगता है, हवा को शुद्ध करने वाला ये पौधा। और इसको आप शेड में रखें तभी इसकी जो ग्रीनरी है ज़्यादा होती है। अगर इसे धूप में रखा जाए तो ये इसकी पत्तियाँ थोड़ी येलोइश कलर की दिखती हैं जो कि इतनी अच्छी नहीं लगती हैं देखने में। और वाटरिंग भी इसे ज़्यादा ना करें जिससे कि इसकी जो टिप होती है ना वो ख़राब हो जाती हैं, ब्राउन सी हो जाती हैं, तो भी प्लांट देखने में अच्छा नहीं लगता। तो देखिए हरा हरा प्लांट जो है हरा भरा ही अच्छा लगता है। अरेका पाम बहुत सुंदर वाला प्लांट है, काफ़ी बुशी प्लांट हो जाता है, नीचे से बेबी प्लांट जो है निकलते रहते हैं और उन्हें डिवाइड करके आप नए नए प्लांट भी बना सकते हो। इसमें भी दो बेबी प्लांट निकले हुए हैं और बहुत अच्छे से ये चलता रहता है। इसे भी दो साल हो गए हैं। और आगे है ये ड्रेसिना मार्जिनाटा। तो ड्रेसिना फैमिली से जितने भी प्लांट हैं बहुत ही अच्छे हैं, बहुत ही कलरफुल हैं, अलग-अलग पत्तियों की शेप रहती है। और ये जो आप देख रहे हैं इसमें पिंकिश कलर है, इसमें ग्रीन भी आता है। और ड्रेसिना की काफ़ी सारी वैरायटी हैं, आप उनमें से कोई भी जो भी आपको मिले उसे ऐड करें और बिल्कुल अच्छे से ग्रो होती हैं, shade loving plant है और घर की लुक को बिल्कुल चेंज करते हैं। और ये है ड्रेसिना विक्टोरिया और इसे कॉर्न प्लांट प्लांट भी बोला जाता है और देखने में ये भी बहुत सुंदर है। तो चार पांच तरह की ड्रेसिना की वैरायटी है मेरे पास। अभी मैं सारी शेयर नहीं करूँगी, नहीं तो वीडियो काफ़ी लंबा हो जाएगा। और सॉन्ग ऑफ इंडिया है, कॉडलिन है और एक और है बेबी ड्रेसिना। तो ड्रेसिना की हर वैरायटी सुंदर है, आप ज़रूर ऐड करें। उसके बाद में ये है फाइकस, ये वेरीगेटेड फाइकस है, इसे स्टारलाइट फाइकस भी बोला जाता है और इसी में एक फाइकस सफारी भी आता है।
ये है फाइकस ट्राइंगुलरिस और उससे आगे ये ग्रीन वाला फाइकस। तो ये सारे जो प्लांट है काफ़ी सुंदर है फाइकस की। सारी वैरायटी बहुत हार्डी होती है और बहुत सुंदर भी होती है और एयर प्योरीफायर होती है। इस प्लांट को भी आप ज़रूर अपने गार्डन में ऐड करें और जो वेरीगेटेड होते हैं ये सारे के सारे प्लांट जो हैं गार्डन का बिल्कुल लुक चेंज कर देते हैं। कलरफुल गार्डन हमें जो है दिखता है। देखिए कितनी प्यारी लग रही हैं ग्रीन और ऑफ़ वाइट कलर में। बहुत सुंदर है। इसकी तो पत्तियाँ ही हार्ट शेप में हैं। इसकी पत्तियाँ भी बहुत सुंदर सी हैं। इस प्लांट को भी आप अपने गार्डन में ज़रूर ऐड करें। बिल्कुल लो केयर है, कोई ज़्यादा केयर नहीं माँगता ये। और आज मैं वही प्लांट आपसे शेयर कर रही हूँ जो बिल्कुल केयर नहीं मांगते हैं, हल्की फुल्की केयर में ही ये चलते रहते हैं। आगे जो प्लांट है ये है डेविल्स बैकबोन, इसे पेडिलेंथस भी बोला जाता है। ये वेरीगेटेड वैरायटी है और विंटर में इसकी सारी जो लीव्स हैं वो झड़ जाती हैं, स्टेम ही रहती हैं। और जब ये हल्की ठंड होती है तब इसकी लीव जो वाइट दिख रही हैं यहाँ पे ये पिंकिश हो जाती हैं, तो ये और खूबसूरत दिखता है। काफ़ी पुराना प्लांट है मेरा, लगभग पाँच साल पुराना। अभी कुछ टाइम पहले मैंने इसे बड़े पॉट में शिफ्ट किया है और आप देख सकते हो कितना अच्छा लग रहा है, कितना बुशी प्लांट है ये। कटिंग से आप इसे इजीली ग्रो कर सकते हो। इसमें एक प्लेन वैरायटी जो बिल्कुल ग्रीन रहती है वो भी आती है, जिस हिंदी में इसे नागदौन के नाम से भी जाना जाता है। और इसकी एक वैरायटी और भी आती है जो मेरे पास नहीं है, और एक ड्वार्फ वैरायटी आती है वो है मेरे पास। तो ये वाली है आगे क्रोटोन की वैरायटी। तो क्रोटोन, ये बेंगलोरी क्रोटोन है। क्रोटोन की आपको बहुत सारी वैरायटीज़ मिल जाएँगी। आप इसकी हर वैरायटी सुंदर है, आप कोई सी भी ऐड करें जो आपको मिल जाए। कलरफुल प्लांट है, आपको एक ही कलर मतलब एक ही प्लांट के ऊपर बहुत सारे कलर नज़र आएँगे और हर वैरायटी की जो पत्तियों की शेप है वो बिल्कुल अलग ही नज़र आएगी। तो ये वाला प्लांट अलग है, इसकी पत्तियों की शेप अलग है और कलर्स देख सकते हो कितने सुंदर कलर हैं इनके, ब्राइट से कलर होते हैं। और और जो गार्डन में कलर ऐड करने के लिए ये एक बेस्ट प्लांट है, तो इसकी भी ज़्यादा कोई केयर नहीं है। और प्लांट जितने भी indoor plants होते हैं इन्हें मिस्टिंग बहुत पसंद होती है, तो हल्की फुल्की मिस्टिंग कर दी जाए। और देखिए ये सारी क्रोटोन की वैरायटी है, आपको जो भी अच्छी लगती हो आप उसे ऐड कर सकते हो। मेरे पास आठ से नौ वैरायटी है क्रोटोन की और सारी की सारी देखिए एक से बढ़कर एक है, काफ़ी सुंदर। और इसके बाद में है ये सिंगोनियम, तो ये भी बहुत अच्छा प्लांट है। देखिए छोटे बड़े किसी भी प्लांटर में आप लगा सकते हैं, हैंगिंग बास्केट में लगा सकते हैं। काफ़ी अच्छा प्लांट है देखने में, इसकी पत्तियाँ ही बहुत खूबसूरत हैं, कलर कॉम्बिनेशन काफ़ी खूबसूरत है और बिल्कुल लो मेंटेनेंस प्लांट, ज़्यादा केयर बिल्कुल नहीं है इसकी, तो इसे भी आप लगा सकते हैं। इसमें एक ये पिंक वैरायटी है और ये भी बहुत सुंदर दिखती है।
इसे भी आप ऐड करें अपने गार्डन में। इसके बाद में जो प्लांट है ये है मनी प्लांट। तो मनी प्लांट जो है काफ़ी सुंदर प्लांट है, बिल्कुल इसको भी आप छोटे से गमले में भी लगा सकते हैं, बड़े में भी लगा सकते हैं और हैंगिंग बास्केट में भी लगा सकते हैं। बिल्कुल आराम से चलता रहता है, आप इसे पानी में भी ग्रो कर सकते हैं। तो देखिए इसके पत्तों की जो वेरीगेशन है और इसकी जो शाइनिंग है, आप देख सकते हो कितना प्यारा लुक दे रहा है। और देखिए वेस्ट बॉटल को मैंने पेंट किया है हल्का सा और कलर कर दिया है। तो देखिए कितना सुंदर प्लांटर भी बन गया है और प्लांट भी अच्छे से इसमें ग्रो हो रहा है। तो फ्रेंड्स यही थे कुछ प्लांट्स। आपको वीडियो मेरा अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक शेयर कीजिएगा। Happy gardening.